नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel 4K Tech में। और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप फाइव पावर बैंक्स के बारे में, जो कि आपको मिलने वाले हैं पंद्रह सौ से लेके दो हज़ार रुपये के बीच, जो कि आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग प्राइस के साथ, काफ़ी इंटरेस्टिंग फीचर्स के साथ भी ये Power Bank आपको मिलने वाले हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट कर देना, साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, क्योंकि मैं आपको इसी प्रकार की काफ़ी इंटरेस्टिंग टेक वीडियोस लाता रहता हूँ। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं अपने पहले Power Bank के बारे में। तो यहाँ पर आपको जो पहला Power Bank मिलता है वो मिलता है रियलमी की तरफ से। दो हज़ार एम एच का Power Bank आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। और बात करें इसकी चार्जिंग की, तो यहाँ पर आपको 18 वोल्ट का क्विक चार्जिंग मिलता है, जो कि आता है 2.0 के साथ, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बात करें इसके कुछ और स्पेसिफिकेशन की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मल्टी डिवाइस का जो क्विक चार्ज है वो आपको सपोर्ट यहाँ पर मिलता है। ट्रिपल आपको आउटपुट पोर्ट आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं, जिनमें आपको दो यूएसबी और एक आपको यूएसबी सी टाइप का पोर्ट जो है वो देखने को मिल जाता है। चौदह लेयर का आपको सर्किट प्रोटेक्शन देखने को यहाँ पर मिलता है। और साथ ही साथ आपको यहाँ पर जो मिलता है वो कंफर्टेबल आपको ग्रिड डिज़ाइंस वगैरह देखने को मिलती हैं, ताकि आप जिसे जो है अच्छे से हाथ वगैरह में पकड़ के चल सकें। बाकी आप दोस्तों आप देख सकते हैं हाई डेंसिटी लिथियम आयन का पॉलीमर बैटरीज आपको यहाँ पर मिलता है। लो करंट मोड और आल्सो आपके जो डिवाइसेस है वो ज़्यादा लो वगैरह चार्ज मतलब नहीं जाता है नीचे एकदम से कि बिल्कुल लो हो गया उठ ही नहीं रहा है, या फिर हाई चार्जिंग की जो कैपेबल होती है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। टू इन वन आपको चार्जिंग केबल्स मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। तो ये Power बैंक्स आपको काफ़ी किफ़ायती होने वाला है। अब बात करते हैं अपने अगले Power Bank के बारे में। तो यहाँ पर आपने जो अगला Power Bank मिलता है वो मिलता है एम आई की तरफ से, जो कि काफ़ी अच्छे फीचर्स के साथ देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एम आई की तरफ से जो हमें Power Bank देखने को मिलता है वो मिलता है एम आई का थ्री आई, जो कि आपको बीस हज़ार एम एच बैटरी के साथ Power Bank देखने को मिल जाता है। यहाँ पर भी आपको 18 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बात करें इसकी बैटरी की, तो यहाँ पर आपको लिथियम पॉलीमर बैटरीज इसमें लगी हुई मिलती हैं, जो कंडेंसर सेल्स होते हैं वो, और आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। बात करें इसमें पोर्ट्स की, तो यहाँ पर आपको पोर्ट जो है वो type C and micro USB आपको पोर्ट जो है वो देखने को मिल जाते हैं। केबल्स की बात करें तो टाइप सी केबल्स आपको यहाँ पर मिलता है। चार्जिंग टाइम्स की बात करें तो 6.9 मतलब तकरीबन 7 घंटे इसके अंदर ये Power Bank है वो कंप्लीट चार्ज हो जाता है, जो कि एक अच्छी बात है। वेट की बात करें तो यहाँ पर आपका जो वेट है इसका वो 434 ग्राम है और इसकी जो एम एच की बैटरी है वो बीस हज़ार एम एच देखने को मिल जाती है। तो इसमें काफ़ी अच्छी फीचर्स हैं और ये जो बैटरी बैकअप्स है इसका काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। बात करें इसके रिव्यूज़ की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसके जो रिव्यू है वो 4.3 है। और बात करें इसकी रेटिंग्स की, कितने लोगों ने इसको रेट किया है, तो एक लाख चवालीस हज़ार नौ सौ चौरानवे लोगों ने इसको रेट किया है। साथ ही साथ एक ग्यारह हज़ार तीन सौ बयालीस लोगों ने इसको रिव्यू भी किया है। तो ये एक अच्छी बात है, काफ़ी बड़ा नंबर्स है, तो आप इसको ट्राई कर सकते हैं। अब बात करते हैं अपने अगले Power Bank के बारे में।
तो ये आपको जो Power Bank मिलता है वो भी काफ़ी अच्छा मिलता है, जो कि मिलता है Syska की तरफ से। और Syska का जो Power Bank है वो काफ़ी अच्छा आपको यहाँ देखने को मिलता है। अब बात करें इसके कुछ और स्पेसिफिकेशन की, तो Syska का जो Power Bank है वो आपको बीस हज़ार एम एच में है और ऑल टोटल हमने जो Power Banks रखे हैं वो बीस हज़ार एम एच के ही रखे हैं। यहाँ पर आपको दस टेन वाट का जो फास्ट चार्जिंग सपोर्ट है वो देखने को मिल जाता है। लिथियम पॉलीमर बैटरीज आपको यहाँ पर है। और बात करें इसकी रेटिंग्स की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी रेटिंग्स भी आपको 4.2 और तिरानवे हज़ार सैंतीस लोगों ने इसको रेट किया है, दस हज़ार सात सौ तीन लोगों ने इसको रिव्यू भी किया है। अब इसकी प्राइस की बात करें तो ये आपको तेरह सौ निन्यानवे रुपये मिलता है। बाकी आपको जो पहले वाले जो दोनों ही Power बैंक्स थे वो आपको सोलह सौ निन्यानवे रुपये में देखने को मिल रहे थे। अब आ जाते हैं इसके कुछ और स्पेसिफिकेशन पे, किस प्रकार के इसमें आपको जो पोर्ट्स हैं वो देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। आ, सबसे पहले कलर्स की बात करें तो ये दो कलर्स में आपको अवेलेबल है, ब्लैक एंड वाइट में। और अगर इस बात करें इसकी वेट की, तो यहाँ पर ये जो है वो 403 ग्राम्स का है, मतलब पहले वाले Power Bank से थोड़ा सा हल्का है। पावर सोर्स की बात करें, यूएसबी एडेप्टर के साथ आप इसे चार्ज कर सकते हैं। और बाकी आप यहाँ पर देख सकते हैं इसकी जो कुछ स्पेसिफिकेशन हैं वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। आ, सबसे पहली चीज़ है कि इसमें जो मिड का पॉइंट आपको देखने को मिलता है, जो कि चार्जिंग पोर्ट है, वो आपको इनपुट का मिलता है। साथ ही साथ आपको दो आउटपुट ऑप्शंस भी देखने को मिलते हैं जो कि आपको यूएसबी के साथ मिलते हैं। तो एक अच्छी बात है। यहाँ पर एक थोड़ा सा ही है कि अगर इसमें यूएसबी टाइप सी आउटपुट दिया होता है तो और भी अच्छी बात थी, लेकिन यहाँ आउटपुट के लिए यूएसबी टाइप सी नहीं दे रखा है। बस इसका यही एक थोड़ा सा डिसपॉइंट है, बाकी आप इसे यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा Power Bank है। अब बात करते हैं अपने अगले Power Bank के बारे में। तो यहाँ पर हमें जो अगला Power Bank मिलता है वो iBall की तरफ से मिलता है, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग प्राइस के साथ साथ काफ़ी इंटरेस्टिंग Power Bank भी है। यहाँ पर iBall के Power Bank की बात करें तो ये आपको बीस हज़ार एम एच का, जैसे कि हमने आपको बताया है, हमने सभी Power Bank जो है वो बीस हज़ार एम एच के ही रखे हैं। यहाँ पर आपको जो चार्जिंग मिलता है वो ट्वेल्व वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट में। यहाँ पर आप इसकी रेटिंग्स जो है वो देख सकते हैं। इसकी जो रेटिंग्स है वो 4.2 है और इसे छिहत्तर हज़ार पाँच सौ सतहत्तर लोगों ने रेटिंग किया है। और रिव्यू की बात करें तो सात हज़ार पाँच सौ तेरह लोगों ने इसको रिव्यू भी किया है, आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं इसके प्राइस की, तो यहाँ पर हमने जो प्राइस है इसका वो आपको तेरह सौ निन्यानवे रुपये है, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग प्राइस है इस Power Bank के हिसाब से। बात करें वारंटी की, तो यहाँ पर आपको वन ईयर की लिमिटेड डोमेस्टिक वारंटी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं अपने लास्ट और काफ़ी इंटरेस्टिंग पावर बैंक्स के बारे में, जो कि आता है अरविंद की तरफ से। अरविंद का जो Power Banks है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। देखने की बात करें तो इसका जो लुक्स वगैरह है वो भी काफ़ी किफ़ायती है। और बात करते हैं इसके कुछ और स्पेसिफिकेशन की, तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी जो एम एच है वो बीस हज़ार एम एच का है। साथ ही इसमें जो चार्जिंग मिलता है वो अट्ठारह वोल्ट का power delivered three point two quick charging आपको देखने को मिल जाता है।
लिथियम पॉलीमर बैटरीज आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। और इसकी बात करें रेटिंग्स की तो आप यहाँ पर देख सकते हैं 4.1 की रेटिंग्स आपको देखने को यहाँ पर मिलती है। अब बात करें इसके कुछ पोर्ट्स के बारे में तो यहाँ पर आपको टाइप सी इनपुट और आउटपुट दोनों देखने को मिल जाते हैं, जो कि फास्ट चार्जिंग है, जो कि हमने ऊपर भी बताया, नीचे भी दिया है। 12 लेयर का जो सर्किट प्रोटेक्शन है वो भी आपको इसमें देखने को यहाँ पर मिल जाता है। डुअल यूएसबी आउटपुट आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, जो कि एक अच्छी बात है। बात करें इसके कुछ और स्पेसिफिकेशन की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार का इसका कुछ इंटरफेस आपको देखने को मिलता है, क्योंकि स्टार्टिंग में आपको इंडिकेटर देखने को मिलते हैं कितनी लाइट है, और बाकी आपको यहाँ पर जो पोर्ट्स हैं वो देखने को मिल जाते हैं। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा, साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपको इसी प्रकार के काफ़ी इंटरेस्टिंग टेक वीडियोस लाता रहता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।